नमस्कार दोस्तों, bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, पांचवें चरण का मतदान होना है और इस चरण में चौदह लोकसभा सीटों पर वोटिंग होनी है, जिसमें से एक सीट है जालौन। जालौन सीट पर भी इस बार मुकाबला बेहद दिलचस्प होता दिखाई दे रहा है। कौन जीतेगा कौन हारेगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन फाइट बड़ी तगड़ी दिखाई दे रही है। दोस्तों, जालौन सीट से मौजूदा सांसद bhanu pratap singh verma केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार में केंद्रीय मंत्री हैं और एक बार फिर से BJP ने bhanu pratap singh verma को अपना उम्मीदवार घोषित किया है। तो वहीं samajwadi party की तरफ से इस सीट से narayan dash airvar को मैदान में उतारा गया है। नारायण दास करीब एक से डेढ़ साल पहले बीएसपी से sapa में आए थे। हालांकि इस सीट से बीएसपी ने surendra chandra gautam को अपना प्रत्याशी बनाया है। अब दोस्तों, इस सीट के जातीय समीकरण की बात कर लेते हैं। देखिए, जालौन संसदीय सीट में तकरीबन 20 लाख वोटर हैं, जिनमें से अनुसूचित जाति का फैक्टर जीत में काफी मायने रखता है। इस सीट पर 45% एससी वोटर्स हैं और 35% ओबीसी और जनरल वोटर लगभग 20% हैं। इन जाति के अलावा इस सीट पर 1.5 लाख कुर्मी वोटर हैं, तो 1.25 लाख मुसलमान भी आते हैं, जो कि हार जीत के बीच की दूरी को तय करते हैं। इस बात को इस तर्ज पर भी समझ सकते हैं कि पिछले लोकसभा चुनाव में यहां से BJP के प्रत्याशी bhanu pratap singh verma को लगभग 5,81,000 वोट मिले थे। वहीं congress प्रत्याशी बृजलाल खाबरी को 89,606 वोट मिले थे। और इसके अलावा बहुजन समाज पार्टी और sapa गठबंधन के प्रत्याशी अजय सिंह पंकज को 4,23,386 वोट हासिल हुए थे। हालांकि BJP के लिए यह लड़ाई इतनी आसान होने वाली नहीं है। दोस्तों, इस बार फाइट बहुत तगड़ी है, वो इसलिए क्योंकि इस बार sapa और congress एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं और पिछले चुनाव में जो वोट congress के बीच बटा था वो sapa के पाले में वापस आने की उम्मीद है और जो मत BJP के पाले में अनुसूचित जाति को गया था वो अब बीएसपी के पाले में जा सकता है। इसलिए इस बार का समीकरण BJP के लिए थोड़ा गड़बड़ाता दिखाई जरूर दे रहा है। दोस्तों, इस सीट पर BJP के लिए मुश्किलें इसलिए भी हैं क्योंकि इस बार क्षत्रिय समाज BJP से नाराज नजर आ रहा है। देश में जगह-जगह क्षत्रिय समाज BJP के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, मोर्चा खोल रहे हैं और आपको जानकर हैरानी होगी, जालौन सीट पर 1,25,000 वोटर्स हैं। इसके अलावा यादव समाज से भी 1,25,000 वोटर्स हैं। तो ऐसे में दोस्तों, जानकारों का कहना है कि ये दो जाति इस सीट से BJP को रोकने का बड़ा कारण बन सकती हैं। दोस्तों, uttar pradesh की 80 लोकसभा सीटों में से एक jalaun lok sabha seat, कहते हैं जालौन का नाम ऋषि जलवान के नाम पर पड़ा है।
इस शहर का इतिहास तो वैसे रामायण और महाभारत के जमाने से जुड़ा हुआ है, मगर इस इतिहास के इतर इसका राजनीतिक सफर भी बेहद रोचक रहा है। दोस्तों, इस सीट पर अभी तक कुल चौदह बार लोकसभा चुनाव हुए हैं, जिनमें से पांच बार congress और छह बार भारतीय जनता पार्टी ने जीत दर्ज की है, जबकि sapa, बसपा, जनता दल और लोकदल को एक-एक बार जीत मिली है। मगर ये सीट हॉट सीट और पांचवें चरण में चर्चा का केंद्र इसलिए भी बनी है क्योंकि यहां से साल 2014 और 2019 में लगातार दो बार BJP ने जीत दर्ज कर अपना कब्जा जमाए रखा। मगर दोस्तों, इस बार का समीकरण कुछ अलग बयां कर रहा है। इस बार के लोकसभा चुनाव में BJP के खिलाफ विपक्ष पूरी तरह से लामबंदी करता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी जालौन की राह BJP के लिए इतनी आसान होने वाली दिखाई नहीं पड़ती। बहुत शुक्रिया दोस्तों।